हेलो दोस्तों, मैं अविराज त्रिवेदी आप सभी का स्वागत करता हूं विकास STUDY circle के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग SSC GD कांस्टेबल की परीक्षा के क्रम में हिन्दी का प्रैक्टिस सेट नंबर 11 हल करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए हुए वीडियो के साथ अंत तक अवश्य बने रहें और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर भी करें। दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को नौ वर्ष की हार्दिक मंगल कामनाएं। आप सभी का नौ वर्ष शुभ हो और आप सभी लोग अपने अपने लक्ष्यों को प्राप्त करें और एक नौकरी पाएं। चलिए दोस्तों, समय को बिना वेस्ट किए हुए अपनी क्लास को शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61, आचार का विलोम शब्द है। आचार का विलोम शब्द है, क्वेश्चन है, पूछा गया है। पहला ऑप्शन है अनाचार, दूसरा ऑप्शन है अनाचार, तीसरा ऑप्शन है अत्याचार और चौथा ऑप्शन दिया है विचार। बहुत ही आसान क्वेश्चन है दोस्तों। आचार का विलोम क्या होता है आप सभी जानते होंगे। ऑप्शन नंबर ए अनाचार, आचार का विलोम होता है ऑप्शन नंबर ए अनाचार। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 61 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 62, जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके वाक्यांश के लिए एक शब्द है। वाक्यांश क्या दिया है दोस्तों देखेंगे। जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके उसके लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द पूछा गया है। पहला ऑप्शन दिया है असूर्य दर्शना, दूसरा ऑप्शन है असूर्य दृष्टा, तीसरा ऑप्शन दिया है असूर्य स्पर्शा और चौथा ऑप्शन दिया है असूर्य पश्या। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 62 में राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी असूर्य पश्या। ये वाक्यांश के लिए एक शब्द हो जाएगा। वाक्यांश क्या है दोस्तों? जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके उसके लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी असूर्य पश्या। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 है, जो अपने कर्तव्य का निश्चय न कर सके। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। जो अपने कर्तव्य का निश्चय न कर सके इस वाक्य के लिए एक शब्द में कह सकते हैं। इसके लिए मान लो एक ये वाक्यांश दिया है, इसके लिए एक शब्द क्या होगा ये पूछा गया है। पहला ऑप्शन है द्वंद्वग्रस्त, दूसरा ऑप्शन है भ्रमित और तीसरा ऑप्शन दिया है किंकर्त विमूढ़ और चौथा ऑप्शन है द्विविधाग्रस्त। दुविधाग्रस्त चौथा ऑप्शन दिया है। तो दोस्तों जो अपने कर्तव्य का निश्चय न कर सके इस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसके लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा ऑप्शन नंबर सी किम कर्तव्य विमूढ़। ये राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 63 का। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64। क्वेश्चन नंबर 64 है, एक मिनट दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 64 है, निम्नलिखित में से एक शब्द आम का पर्यायवाची नहीं है। ध्यान देना, आम का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है पूछा गया है। देखते हैं, पहला ऑप्शन दिया है अतिसौरभ, दूसरा ऑप्शन है सहकार, तीसरा ऑप्शन है अम्ब और चौथा ऑप्शन है रसाल।
तो दोस्तों आम का पर्यायवाची कौन सा नहीं है ये पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर 64 में राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी अम्बु। क्वेश्चन नंबर 64 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी अम्बु। तो दोस्तों अम्ब जो है ये आम का पर्यायवाची नहीं है, लेकिन ये आम का पर्यायवाची नहीं है तो ये किसका पर्यायवाची है? अम्बु जल का पर्यायवाची है, आप लोग याद रखना। बाकी ये अतिसौरभ, सहकार और रसाल ये आम के अन्य पर्यायवाची हैं, आप लोग ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, सही वर्तनी का शब्द का चयन कीजिए। सही वर्तनी शब्द का चयन करना है। पहला ऑप्शन दिया है अवनति, दूसरा ऑप्शन है श्रृंगार, तीसरा है मुश्किल, चौथा है मातृभूमि। तो दोस्तों शुद्ध वर्तनी किसमें है ये पूछा गया है, तो शुद्ध वर्तनी किसकी है? ऑप्शन नंबर बी श्रृंगार। श्रृंगार ये एकदम शुद्ध लिखा है, बाकी ये अवनति, मातृभूमि और मुश्किल ये तीनों गलत लिखे हैं। लेकिन दोस्तों आप लोगों को ये भी जानना जरूरी है कि ये इनके शुद्ध शब्द होंगे क्या। ये अवनति ऐसे लिखा है, इसका राइट क्या होगा? इसका शुद्ध शब्द हो हो जाएगा दोस्तों अवनति, अवनति, ये ऐसे सिंपल तरीके से हो जाएगा। और मुश्किल ये लिखा है पूरा पूरा, इसका क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा मुश्किल, मुश्किल ये हो जाएगा दोस्तों, ध्यान रखना। और दोस्तों जो ये मातृभूमि लिखा है, मातृभूमि कैसे लिखा जाएगा आप सभी परिचित होंगे, ये लिखा जाएगा ऐसे मातृभूमि, ये मातृभूमि का शुद्ध शब्द हो जाएगा। बाकी ये श्रृंगार ये बिल्कुल सही लिखा है, तो क्वेश्चन नंबर 65 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी श्रृंगार। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 है, वर्तनी की दृष्टि से इनमें से अशुद्ध है। अशुद्ध पूछा गया है, कौन है वर्तनी की दृष्टि से? पहला लिखा है ऑप्शन नंबर ए यानी, दूसरा ऑप्शन है यानी, तीसरा ऑप्शन है सूची, चौथा ऑप्शन दिया है शुष्क। तो वर्तनी की दृष्टि से कौन सा अशुद्ध है क्वेश्चन नंबर 66 में? तो ऑप्शन नंबर ए यानी, ये अशुद्ध लिखा है। यानी नहीं होता है दोस्तों, यानी होता है, जो कि आप ऑप्शन नंबर बी में देख रहे हैं, ये बिल्कुल शुद्ध है, लेकिन ये ऑप्शन नंबर ए यानी कोई शब्द नहीं होता, ये वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध है। तो क्वेश्चन नंबर 66 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67, आंख दिखाना मुहावरे का अर्थ क्या है? सही विकल्प का चयन कीजिए। आंख दिखाना मुहावरे का अर्थ पूछा गया है दोस्तों। पहला ऑप्शन दिया है इशारा करना, दूसरा ऑप्शन है सलाह लेना, तीसरा ऑप्शन है दवा पूछना, चौथा ऑप्शन दिया है धमकी देना। तो क्वेश्चन नंबर 67 का राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा?
ऑप्शन नंबर डी, धमकी देना। आँख दिखाने मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? धमकी देना। Option number D question number sixty seven का राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है question number sixty eight. Question number sixty eight है, छक्का पंजा करना। छक्का पंजा करना मुहावरे का सही अर्थ है। पहला ऑप्शन है झगड़ा लगाना, दूसरा ऑप्शन है ओछी हरकत से कार्य सिद्ध करना, अगला ऑप्शन दिया है चापलूसी करना और अगला ऑप्शन है नारद गिरी करना। तो दोस्तों छक्का पंजा करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 68 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 68 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ओछी हरकत से कार्य सिद्ध करना। ये वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बाकी ये झगड़ा लगाना, चापलूसी करना, नारदगिरी करना, ये तीनों गलत होंगे। छक्का पंजा करना मुहावरे का सही अर्थ क्या होता है? ऑप्शन नंबर बी, ओछी हरकत से कार्य सिद्ध करना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है question number sixty nine. Question number sixty nine है, रचना के आधार पर वाक्य खाली स्थान और फिर खाली स्थान वाक्य के भेद हैं। रचना के आधार पर वाक्य फिर खाली स्थान और फिर खाली स्थान वाक्य के भेद हैं। पहला ऑप्शन दिया है संयुक्त और मिश्र, दूसरा ऑप्शन है संकेतवाचक वाचक और मिश्रित, तीसरा ऑप्शन है प्रश्नवाचक और निषेधात्मक और चौथा ऑप्शन दिया है विधानात्मक और संयुक्त। तो क्वेश्चन नंबर 69 का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? 69 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, संयुक्त और मिश्रित। दोस्तों जैसा कि यहाँ पे भरा जाएगा संयुक्त, यहाँ पे भरा जाएगा संयुक्त और यहाँ पे होगा मिश्रित, मिश्रित। तो वाक्य पूरा क्या हो जाएगा? रचना के आधार पर वाक्य संयुक्त और मिश्रित वाक्य के भेद हैं। बाकी ये संकेतवाचक, ये विधानात्मक और ये निषेधात्मक, ये रचना के आधार पर वाक्य के भेद नहीं होते हैं दोस्तों। रचना के आधार पर वाक्य के भेदों की अगर बात की जाए तो वे होते हैं तीन प्रकार के। वो कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। पहला होता है सरल वाक्य, पहला होता है सरल वाक्य, दूसरा होता है संयुक्त वाक्य, संयुक्त वाक्य और तीसरा होता है मिश्रित वाक्य, मिश्रित वाक्य। ये रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद, भेद होते हैं, आप लोग याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी। साहित्य का खाली स्थान प्रत्येक मनुष्य के लिए अनिवार्य है। दिए गए विकल्पों में से सही का चयन करके वाक्य पूर्ण करें। वाक्य क्या है? साहित्य का खाली स्थान प्रत्येक मनुष्य के लिए अनिवार्य है। ऑप्शन देखेंगे, पहला ऑप्शन दिया है पहचान, दूसरा ऑप्शन है ज्ञान, तीसरा ऑप्शन है परख और चौथा ऑप्शन है पथ। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवेंटी का राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ज्ञान। यहाँ पे क्या भरा जाएगा? ज्ञान। देख लेते हैं वाक्य क्या हो जाएगा। साहित्य का ज्ञान प्रत्येक मनुष्य के लिए अनिवार्य है, ये वाक्य हो जाएगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवेंटी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ज्ञान। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन।
नीली कमीज वाले छात्र को यह कलम दे दो। वाक्य क्या लिखा है? नीली कमीज वाले छात्र को यह कलम दे दो। रचना के आधार पर वाक्य का सही भेद पहचानिए। पूछा गया है, मतलब क्वेश्चन क्या है कि जो ये वाक्य दिया है ये रचना के आधार पर किस प्रकार का वाक्य है, ये क्वेश्चन कह रहा है। पहला ऑप्शन है सरल वाक्य है, या दूसरा ऑप्शन है संयुक्त वाक्य है, तीसरा ऑप्शन है मिश्र वाक्य है, या चौथा ऑप्शन है आज्ञावाचक वाक्य है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 71 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, ये सरल वाक्य है। रचना के आधार पर ये किस प्रकार का वाक्य है? नीली कमीज वाले छात्र को यह कलम दे दो, ये सरल वाक्य है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 71 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, सरल वाक्य। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72, मैंने घर जाना था। ये एक वाक्य दिया है, मैंने घर जाना था, वाक्य में अशुद्ध अंश है। अशुद्ध अंश पूछा है कि ये पूरा जो वाक्य लिखा है मैंने घर जाना था, इस वाक्य में अशुद्ध अंश कौन सा है? पहला ऑप्शन दिया है मैंने, दूसरा ऑप्शन है घर, तीसरा ऑप्शन है जाना और चौथा ऑप्शन है था। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 72 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप सभी जानते होंगे, बहुत आसान क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर ए मैंने। मैंने ये अशुद्ध वाक्य अंश है वाक्य का, यहाँ पे होना क्या चाहिए? यहाँ पे होना चाहिए मुझे। यहाँ मैंने नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पे होगा मुझे, मुझे घर जाना था, ये इसका शुद्ध वाक्य होगा। तो क्वेश्चन क्या था? मैंने घर जाना था, वाक्य का अशुद्ध अंश कौन सा है? तो वाक्य का अशुद्ध अंश कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए मैंने। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है question number 73। Question number 73 है धातुष्मा में प्रयुक्त संधि। धातुष्मा में प्रयुक्त संधि पूछी गई है, कौन सी है? देखते हैं, पहला ऑप्शन दिया है अयादि संधि, दूसरा है गुण संधि, तीसरा है दीर्घ संधि और चौथा ऑप्शन है यण संधि। तो दोस्तों question number 73, question number 73 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, option number C दीर्घ संधि। दोस्तों देख लेंगे धातुष्मा का विग्रह क्या होगा? धातुष्मा का विग्रह होगा धातुधन ऊष्मा, धातुधन ऊष्मा, ये चीज भी आप लोग याद रखना, धातुधन ऊष्मा, ऊष्मा ये इसका विग्रह होगा। सॉरी दोस्तों विच्छेद होगा, विग्रह नहीं विच्छेद होगा, विग्रह तो समास में होता है, ये इसका संधि विच्छेद होगा धातुधन ऊष्मा। और ये कौन सी संधि है? ये दीर्घ स्वर संधि है, ये चीज भी आप लोग याद रखना। तो क्वेश्चन नंबर 73 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी दीर्घ संधि। और इसका संधि विच्छेद क्या होता है? धातुधन ऊष्मा, धातु ऊष्मा का। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है question number 74। Question number 74 है अन्वेषण में प्रयुक्त, अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद। अन्वेषण का संधि विच्छेद पूछा गया है, क्या होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों।
बहुत बार परीक्षाओं में ये पूछा जा चुका है, आप लोग previous year paper हल करते होंगे तो वहाँ पे देखते होंगे कि अन्वेषण ये बहुत बार परीक्षाओं में हर एक एग्जामों में पूछा गया है। यूपी ट्रिपल एस सी इसको कई बार पूछ चुका है। तो पहला ऑप्शन देखते हैं, पहला ऑप्शन दिया है अन्वेष धन ड़ा, दूसरा ऑप्शन है अन्वेधन षण, तीसरा ऑप्शन है अनुधन्वेषण और चौथा ऑप्शन दिया है अनुधर एषण। तो दोस्तों अन्वेषण का अन्वेषण का सही संधि विच्छेद क्या होगा, क्वेश्चन था आपका। तो question number 74, question number 74 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D, option number D अनुधर एषण, अनुधर एषण ये हो जाएगा इसका संधि विच्छेद। और दोस्तों अगर इसी क्वेश्चन में पूछ लेता कि इसमें संधि कौन सी है, तो दोस्तों अन्वेषण में कौन सी संधि होगी? यण संधि। ये चीज भी आप लोग याद रखना, अन्वेषण में संधि कौन होगी? यण संधि। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 74 क्या था? अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद क्या होगा? अनुधन एषण, ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। और अन्वेषण में संधि कौन सी होगी? यण संधि होगी, ये चीज भी आप लोग याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75, कमल नयन में कौन सा समास है? कमल नयन में कौन सा समास है? पहला ऑप्शन दिया है तत्पुरुष समास, दूसरा है द्विगु समास, तीसरा है बहुव्रीहि समास, चौथा है द्वंद्व समास। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 75, 75 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, कमल नयन में कौन सा समास है? कमल नयन में बहुव्रीहि समास होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। तो दोस्तों, दोस्तों क्वेश्चन नंबर 75 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी बहुव्रीहि समास। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 है सतसई शब्द में समास का भेद बताइए। ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। सतसई शब्द में कौन सा समास है देखेंगे। पहला ऑप्शन है कर्मधारय समास, दूसरा है द्विगु समास, तीसरा है तत्पुरुष समास, चौथा है द्वंद्व समास। तो दोस्तों सतसई में कौन सा समास होगा? तो दोस्तों सतसई में द्विगु समास होगा, सतसई में द्विगु समास होगा। Option number B question number 76 का राइट आंसर होगा। और इसका समास विग्रह क्या होगा? इसका समास विग्रह होगा 700 का समाहार। सतसई का विग्रह क्या होगा? 700 का समाहार, ये इसका विग्रह होगा, 700 का समाहार, समाहार। दोस्तों जैसा कि आप सभी परिचित होंगे कि द्विगु समास का उदा द्विगु समास की पहचान क्या होती है कि इसमें प्रथम पद जो होता है वो संख्यावाची होता है। तो दोस्तों ये सतसई जो है ये 700 का समाहार होता है और इसीलिए इसमें द्विगु समास है। Option number B question number 76 का राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 है निम्नलिखित दोहे में कौन सा अलंकार है? कौन सा अलंकार है? दोहा देखते हैं क्या है। बढ़त बढ़त संपत सलिल मन सरोवर बढ़ जाई, घटत घटत सुन फिरी घटे बरु समूल कुम्हलाई। ये एक दोहा दिया है, इसमें अलंकार पूछा गया है, अलंकार इसमें कौन सा होगा? तो पहला ऑप्शन है रूपक अलंकार, दूसरा ऑप्शन है यमक अलंकार, तीसरा ऑप्शन है उत्प्रेक्षा अलंकार, चौथा ऑप्शन है उपमा अलंकार।
दोस्तों क्वेश्चन नंबर 77 में क्या था देखेंगे। एक दोहा दिया है, कौन क्या दोहा है? बढ़त बढ़त संपत्ति सलील, मन सरोवर बढ़ जाई, घटत घटत सुन फिर घटे, बरु समूल कुम्हलाई। ये एक दोहा दिया है, इसमें अलंकार पूछा गया है, कौन सा अलंकार है? तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 77 में राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, रूपक अलंकार। इसमें दोस्तों रूपक अलंकार होगा और रूपक अलंकार की पहचान क्या होती है? जब उपमेय में उपमान, जब उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप किया जाए तो वहां पे रूपक अलंकार होता है, ये चीज याद रखना। और दोस्तों इसमें उपमेय और उपमान प्रायः योजक चिन्ह से जुड़े होते हैं। यहाँ पे देख रहे होंगे आप लोग, उपमेय ये है, उपमान ये है, उपमेय और उपमान प्रायः योजक चिन्ह, योजक चिन्ह ये, इसका योजक चिन्ह का ये साइन है, एक सीधी लाइन। उपमेय और उपमान यहाँ पे योजक चिन्ह द्वारा जुड़े होते हैं। और रूपक अलंकार की डिफिनीशन क्या होती है दोस्तों? जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप होता है वहां पे रूपक अलंकार होता है। तो क्वेश्चन नंबर 77 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, रूपक अलंकार। आगे बढ़ते हैं। आगे दोस्तों ये 98 से 78 होगा, यहाँ पे 98 नहीं होगा, मिसप्रिंट हो गया है दोस्तों, 78 से 80 तक ये पैसेज है और इसके नीचे तीन क्वेश्चन दिए हैं। दोस्तों आप सभी लोग अपने पेपर के पहले पैसेज की प्रैक्टिस करके जरूर जाइए। देखते हैं पैसेज के आंसर हम दोस्तों आप लोगों को बता रहे हैं। Question number 78, question number 78 है, कौन सी समस्या भारत को घुन की तरह खाए जा रही है? क्वेश्चन ये है। ये चीज़ आप लोग पैसेज पढ़ेंगे तो आसान वहाँ इस क्वेश्चन का आंसर आप इजीली तरीके से दे पाएंगे। तो क्वेश्चन क्या है, कौन सी समस्या भारत को घुन के तरह खाए जा रही है? पहला ऑप्शन दिया है अशिक्षा की समस्या, दूसरा है गरीबी की समस्या, तीसरा है बेकारी की समस्या और चौथा है महंगाई की समस्या। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 78 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, बेकारी की समस्या। ये चीज पैसेज में मेंशन होगी। तो क्वेश्चन नंबर 78 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, बेकारी की समस्या भारत को घुन के तरीके से खाए जा रही है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79, आज की शिक्षा प्रणाली में किसका अभाव है? आज की शिक्षा प्रणाली में किसका अभाव है, ये क्वेश्चन है, देखेंगे। पहला ऑप्शन है नैतिक ज्ञान का, दूसरा ऑप्शन है हिंदी ज्ञान का, तीसरा ऑप्शन है अंग्रेजी ज्ञान का, चौथा है व्यवहारिक ज्ञान का। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 79 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, व्यवहारिक ज्ञान का। आजकल की शिक्षा प्रणाली में किसका अभाव है? तो आजकल की शिक्षा प्रणाली में दोस्तों व्यवहारिक ज्ञान का अभाव है। तो क्वेश्चन नंबर 79 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80, बेकारी की समस्या का एकमात्र कारण। ये चीज भी पैसेज में मेंशन होगी दोस्तों। बेकारी की समस्या का एकमात्र कारण क्या है? पहला ऑप्शन दिया है शिक्षा प्रणाली, दूसरा ऑप्शन दिया है धर्म प्रणाली, तीसरा ऑप्शन है जीवन प्रणाली और चौथा ऑप्शन है राजनैतिक प्रणाली। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 80 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, शिक्षा प्रणाली। बेकारी की समस्या का एकमात्र कारण क्या है? शिक्षा प्रणाली। तो क्वेश्चन नंबर 80 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A.
दोस्तों, ये था आज का प्रैक्टिस सेट। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को प्रैक्टिस सेट पसंद आया होगा। दोस्तों, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब अधिक से अधिक करें और वीडियो को शेयर भी करें। दोस्तों, विकास STUDY circle परिवार आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करता है। आप सभी नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आप सभी लोग अपने अपने लक्ष्य को पाएँ। और दोस्तों, आप सभी को एक बार फिर से नौ वर्ष की हार्दिक मंगल कामनाएँ। मिलते हैं दोस्तों अपनी अगली क्लास में अगले प्रैक्टिस सेट प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।